दोस्तों, अब जो खबर मैं आपको atiq ahmed को लेकर बताने जा रही हूं, जो खबरें सामने आ रही है उसमें सीधे तौर पर यह आरोप लगाया जा रहा है कि इस मर्डर के पीछे कई भाजपा नेताओं के हाथ हो सकते हैं, इसलिए अतीक को खत्म करवा दिया गया, क्योंकि अतीक के पास कई ऐसे राज थे जिससे भारतीय जनता पार्टी के कई नेताओं के जो राज है वो फाश हो जाते, इसलिए अतीक का खात्मा करवा दिया गया। ये आरोप समाजवादी पार्टी ट्विटर हैंडल की तरफ से ट्वीट करते हुए लगाया गया है। दोस्तों, लिखा गया है इस ट्वीट में कि atiq ahmed का भाजपाइयों के साथ व्यापारिक धंधा था। वो भाजपाई जो पहले बसपा में थे और अब भाजपा में हैं, उन्हीं नेताओं ने अतीक की सेटिंग की है, BJP में करवाई, मिलजुल कर सब धंधा कर रहे थे, पैसे का लेन देन था, राजफाश का डर था, BJP ने इसलिए मरवा दिया। योगी राज्य में ना हत्याकांड की जांच होगी ना राज खुलेगा। यानी समाजवादी पार्टी ये दावा कर रहा है दोस्तों कि भाजपा के लोगों का इस मर्डर में हाथ था। कई राज थे भाजपा के जो अतीक मीडिया के सामने कह डालता, जिसकी वजह से उनका सफाया हो जाता, उनका करियर खत्म हो जाता। अब इस बात में कितनी सच्चाई है ये तो पुलिस जांच में ही पता चल पाएगी, लेकिन जिस तरीके से ये आरोप का जो सिलसिला है वो उठने शुरू हो गए हैं। कभी स्मृति ईरानी का जो नज़दीकी कार्यक्रम है वो समाजवादी पार्टी की तरफ से फोटो शेयर करते हुए लवलेश तिवारी का बताया जाता है कि देखिए कैसे जो है भाजपा का कनेक्शन, भाजपा का तार जो है वो इस समाजवादी पार्टी की तरफ से बार-बार लगाया जा रहा है। अब ये क्या सच है क्या झूठ है ये तो पुलिस जांच में पता चलेगा। हालांकि आपको बता दें कि atiq ahmed और उनके भाई अशरफ की हत्या के मामले में अब एक और जांच टीम का गठन करवा दिया गया है। पहले न्यायिक जांच समिति बनाई गई थी और अब एसआईटी जांच यानी विशेष जांच दल, विशेष पुलिस महानिदेशक कानून व्यवस्था प्रशांत कुमार ने सोमवार को इसकी जानकारी देते हुए कहा कि प्रयागराज के पुलिस आयुक्त आर के विश्वकर्मा के आदेश पर अपर पुलिस उपायुक्त अपराध मुख्य विवेचक के नेतृत्व में 3 सदस्यीय एसआईटी टीम की गठित कर दी गई है। इसके अलावा एक निगरानी समिति का भी गठन किया गया है। यानी कि अब इस पूरे मामले की जांच एसआईटी की टीम करने वाली है। अब एसआईटी की जांच पड़ताल में क्या कुछ सामने आता है वो देखने वाली बात होगी। किन किन चेहरों, किन किन लोगों का नाम आता है, कौन इसके पीछे मास्टरमाइंड था, किसने ये सुपारी दी थी, किसने इन तीनों को भेजा था, इसके बारे में सारी जानकारी एसआईटी की तरफ से शायद लगा पाया जाए, जानकारी इकट्ठा की जाए जो लोगों के मन में इस वक्त उठ रहे हैं। दोस्तों, इस पूरे रिपोर्ट को लेकर आप क्या सोचते हैं, आपकी क्या प्रतिक्रिया है, हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। साथ ही साथ Nation 360 को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें।